बोलो Shri Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। आप सभी सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजमान शोभायमान हे प्रियम प्राण धन धाम धनी आपके नूरी कोमल चरणारविंद में कोटान कोट प्रणाम जी। डे टू हंड्रेड, बहुत बहुत बधाई हो आप सुंदर साथ को इस धैर्य के लिए, प्रेम के लिए, विनम्रता के लिए। कितने गुण आपके भी गुण गिन लूं सुंदर साथ जी। श्री बीतक साहेब चर्चा दो सौवां दिन, श्री जुगल किशोर को, जुगल से आगे बढ़ा ही नहीं जा रहा ना यहाँ पे, श्री जुगल किशोर को जाप है, मंत्र तारतम सोए। और तो बहुत कुछ है सुंदर साथ जी इस थंबनेल में, उसको तो विचारेंगे, इनको तो देख लिया ना आपने बहुत अच्छे से, बहुत सुंदर। मैंने आधे घंटे तक देखा है सुन, सुंदर साथ जी इनको बैठ के, और आंखें भीग जाती थी कि कैसे सुंदर साथ के दिल में ये भाव आ सकते हैं। बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत ध्यान से। ये देखिए जुगल में क्या जुगल उन्होंने समा दिया है, ये देखिए सुंदर साथ जी। आज हम दुष्यंत भैया के शब्दों में इस थंबनेल के बारे में सुनते हैं। प्रणाम जी दुष्यंत भैया, मुझे इतनी खुशी हो रही है इस सेवा को पराकाष्ठा पर जाते हुए देखते हुए। प्रणाम जी भैया।
प्रणाम जी दीदी, प्रणाम जी सुंदर साथ जी। आप हमारे थंबनेल बनाने वाले हमारे प्यारे सुंदर साथ जी, उनके रोजाना इतने सुंदर थंबनेल आते हैं और Rajji उनके ध्यान को इतनी गहराई तक ले जा रहे हैं कि हम तो उतना उनको पढ़ भी नहीं पाते, लेकिन रोज नित नौतन उनके जो ये थंबनेल आ रहे हैं। और आज जैसे श्री जी के नाम पर हमेशा पाग होती थी, आज जुगल किशोर शब्द आया तो उन्होंने केवल पाग नहीं रखी, हमारी श्यामा महारानी जी का Rajji के साथ पालव कैसे बंधा हुआ है, वो दोनों एक ही हैं, अलग नहीं है वो। और उनकी साड़ी का पल्लू भी नीचे लटकता हुआ ऐसा प्रतीत हो रहा है। उनके मन में ये विचार आया हो कि Rajji की पगड़ी और श्यामा जी की जो साड़ी है उसका पल्लू नीचे लटका हुआ है। जिस प्रकार से दुगदुगी, अ, Rajji की पगड़ी पर है, इधर श्यामा जी की राखड़ी के ऊपर भी एक माणिक के साथ कोई आभूषण जड़ित है। तो वो इतनी गहराई से सोचते हैं कि जितनी गहराई से वो सोचते हैं उतनी गहराई से आ, मैं तो नहीं सारा पढ़ पाता। और ये जुगल स्वरूप का उन्होंने दो मतलब इस तरह से इसको, अ, अपने भावनाओं में प्रदर्शित किया। और वहां पे गंगा के किनारे हरिद्वार में तो श्री जी का जो आसपास का वातावरण है उसमें भी रोज कुछ चेंज लाते हैं। एक दिन मैंने देखा पहले कि एक पक्षी ऐसा निहार रहा था कि श्री जी को ही लगातार देख रहा है, और आज भी एक नीले और सफेद पंख वाला पक्षी पेड़ पर बैठा हुआ आज भी श्री जी को और वो सुंदर साथ को और जो वहां चर्चा हो रही है उन सबको निहार रहा है। तो इतनी शोभा सुंदर बनाते हैं, क्या कहें, शब्दों में बयान नहीं होती। आज तो इधर नाव भी चल रही है और सर्दी का समय होगा तो आ, ये अग्नि का ताप भी दिखा दिया है, गिलहरी भी देख रही है। बहुत सुंदर हमारे शब्दों में नहीं आ सकता है जितना वो गहराई से सोचते हैं। उनके चरणों में कोटान कोट प्रेम प्रणाम जी। आज शोभा जुगल किशोर की विशेष दिखाई दी। प्रणाम दीदी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी दुष्यंत भैया, अति अति सुंदर। और आपने एक बात देखी सुंदर साथ जी, श्यामा जी की साड़ी का पल्लू मंत्र Taartam तक भी पहुंच चुका है, क्योंकि Taartam वाणी भी उन्हीं के हृदय में बैठकर Taartam मंत्र जो बीज रूप है उन्हीं के हृदय से ही Rajji ने वहीं पर बैठकर उनके अंदर से आया। बहुत सुंदर। और बिल्कुल 1735 का जो साका सालिवाहन का वो लगा है, यानी कि दिसंबर के आसपास की जो ठंडी होती है उस समय ये अग्नि का ताप भी दिखाया गया। बहुत सुंदर सुंदर साथ जी। हालांकि हिंदू कैलेंडर थोड़ा सा अलग होता है, पर गंगा के किनारे होने से ये देखिए कहाँ कहाँ से लेकर आते हैं धनी जी, कितना समय वो लगाते होंगे। राज श्यामा जी आपकी इतनी मेहर, और ये साधु तो उठते ही नहीं है कभी, ये तो तपस्या में ही लीन है कि Prannath जी आ गए हैं हमारे हरिद्वार में, अब मैं पक्का पार हो जाऊंगा, अब मुझे कोई नहीं रोक सकता। और ये देखिए अब तो हरिद्वार भी जरूर दिखा दिया करते हैं कि ये हरिद्वार की बीतक चल रही है। मैंने इस प्रकार से तो शायद लाइव जाकर कोई हरिद्वार के उस स्थान को नहीं देख सकता जितना हमने थंबनेल के माध्यम से देख लिया है। अति सुंदर, आपके चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। जितना बोला जाए सुंदर साथ जी उतना कम है। आज तो लगता है बादल भी जैसे दर्शन करने के लिए आ गए हो। बहुत सुंदर प्रणाम जी। आइए सुंदर साथ जी चलते हैं। हम सबको याद रहना चाहिए सतगुरु ब्रह्मानंद है, सूत्र है अक्षर रूप। सतगुरु किसको कहते हैं, सूत्र किसको कहते हैं? शिखा सदा तिनसे परे। शिखा कौन सी है हमारी? स्वयं श्री Rajji हमारी शिखाएं। क्यों Rajji हमारी शिखाएं? ये हम आज हरिद्वार की बीतक में स्वामी जी की के द्वारा की गई 2018 की बीतक में पढ़ेंगे सुंदर साथ जी। आइए चलते हैं अति सुंदर वाणी गायन हमारी शांति देवी जी द्वारा। प्रणाम जी शांति आंटी।
जी आप शुरू कीजिए, आप अनम्यूट मत कीजिए शांति आंटी जी, आप शुरू कीजिए।
बोले Shri Prannath प्यारे की जय, सतगुरु महाराज की जय। आप सभी सुंदर सांची के चरण में विराजमान श्री धाम धनी के चरण में कोट कोट प्रणाम। प्रणाम जी सोनिया जी। मुझे तो कुछ आता नहीं है, पहला प्रयास कर रही हूँ बोलने के लिए। अंदर नाही नीर, फेर फेर नहावे बाहेर, अंदर नाही नीर, फेर फेर नहावे बाहेर, कर देखाई कोट बेर, कर देखाई कोट बेर, तोहे नामे लो करतारो, अंदर नाही नीर, अंदर नाही निर्मल, फेर फेर नहावे बाहेर, अंदर नाही। कोट करो बंदगी बाहर हो निर्मल, कोट करो बंदगी बाहर हो निर्मल, तोलो ना पीऊ पाइए, तोलो ना पीऊ पाइए, जोलो ना साधे दीर, अंदर नाही निर्मल, फेर फेर नहावे बाहेर, अंदर नाही। अहनिस तू भेली रहे अपने पियू के संग, अहनिश तू भेली रहे अपने पियू के संग, पीठ दे तिन पीयू को, पीठ दे तिन पीयू को, करे ऊपर का रंग, अंदर नाही निर्मल, फेर फेर नहावे बाहेर, अंदर नाही।
जैसा बाहर होत है जो वैसा होवे दिल, जैसा बाहर होत है जो होए ऐसा दिल, तो अधखिन पीऊ न्यारा नहीं, तो अधखिन पीऊ न्यारा नहीं, माहे रहे हिल मिल अंदर नाही, फिर फिर नहावे बाहेर अंदर नाही। तू आपे न्यारी होत है पीऊ ना तुझसे दूर, तू आपे न्यारी होत है पीऊ ना तुझसे दूर, पर्दा तू ही करत है, पर्दा तू ही करत है, अंतर आड़े नानूर, अंदर नाही। फेर फेर नहावे बाहेर अंदर फेर फेर नहावे बाहेर, कर दिखाई कोटवे, कर दिखाई कोटवे, तोय ना मिलो करतारो, अंदर नाही। फेर फेर नहावे बाहेर अंदर नाही। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी शांति देवी जी, बहुत बहुत सुंदर, आपके चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। अंदर नाही निर्मल फेर फेर नहावे बाहिर। सुंदर साथ जी, बड़ी मुश्किल से ये मानव तन मिला है। कहते हैं चदरिया झीनी रे झीनी, बहुत सुंदर कबीर जी भी लिखते हैं। और मानव तन की महिमा हमारी वाणी में भी कितनी बार आई है कि कितनी मुश्किलों से ये मानव तन और भरत खंड हमें मिल गया है, फिर भी हम अंदर से निर्मल नहीं होते और बाहर ही नहाते रहते हैं। कहते हैं दस महीने उसने इस चादर बुनने में लगाए और मूर्ख ने मैली भी कर दी इतनी जल्दी से, पता ही नहीं लगा मानव तन फिर कहाँ चला गया। पर हमें श्री मुखवाणी मिल चुकी है, हमें ये गलती अब नहीं करनी। बहुत सुंदर ये याद दिलाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। प्रणाम जी शांति आंटी, प्रणाम जी।
प्रणाम।
कभी नहीं कहना कि मुझे कुछ नहीं आता। मेरे सारे सुंदर साथ अंदर गुणों से भरपूर हैं, जिनके अंदर मेरे धनी जी की बैठक है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि उनको कुछ ना आता हो। उन सब के अंदर, आप सब के अंदर इतना कुछ भरा हुआ है। Rajji ने सुंदर साथ जी बस बाहर निकालने की जरूरत है। और अब तो सारे गुण सुंदर साथ जी के दिखने लगे हैं, प्रत्यक्ष होने लगे हैं। बहुत सुंदर धनी जी का शुक्राना। आइए अब चलते हैं स्वामी जी के अति सुंदर टीका प्लस 2018, 2018 की चर्चा के कॉम्बिनेशन की ओर। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे, भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमारो। श्री महामती कहे साथ जी, भया चर्चा का वखत, अब तुम सुनियो चित्त दे, लाल के बैठे तखत, लाल के बैठे तखत। बोलो Shri Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। आइए चलते हैं अति सुंदर टीका और स्वामी जी की बहुत सुंदर चर्चा। अभी मैं कुछ प्रश्न भी पूछूंगी आप सभी सुंदर साथ से, थोड़ा सा पढ़ के फिर पूछेंगे, क्योंकि हमारी स्वयं की पद्धति हमें कभी भूलनी नहीं चाहिए। सुंदर साथ जी, श्लोक आया था, यदक्षरम परम ब्रह्म तत्सूत्रमिति धारयेत, सूचनात् सूत्र मित्याहु सूत्रम नाम परम पदम। ये किसकी बात हो रही? सूत्र सूत्र सूत्र, यानी सूत्र की बात हो रही है। तत्सूत्रम विदितम येन स विप्रो Ved परागः, ब्रह्मोपनिषद, जो अत्यंत श्रेष्ठ ब्र-, अक्षर ब्रह्म रूपी सूत्र है उसे धारण करना चाहिए। पर ब्रह्म के प्रति संकेत करने के कारण उसे सूत्र क्या होता है, जो जोड़ देता है, तो उनके प्रति संकेत करने के कारण उन्हें सूत्र कहते हैं। उस श्रेष्ठ धाम को ही सूत्र कहा गया है। जो सूत्र को जानता है वही विप्र Ved के रहस्य को जानने वाला कहा जाता है। अब हम शिखा की ओर आगे बढ़ रहे हैं। अक्षर को सूत्र कहा गया सुंदर साथ जी, और सतगुरु ब्रह्मानंद है। किसको सतगुरु कहा गया था? जल्दी से सुंदर साथ जी बताएंगे। सतगुरु ब्रह्मानंद है का क्या अर्थ है? किनको सतगुरु कहा गया है? क्या एक को ही कहा गया था? ज्योति सिंह जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। हम लोग के तो जिसमें आया है तो उसमें आया है कि सतगुरु मेरे श्याम है, श्याम जी। तो जो सतगुरु, जितने भी सतगुरु हैं, क्योंकि उनके अंदर राज्य की ही बैठक होती है। पहला सतगुरु तो हमारे राज्य ही है, बाद में फिर श्यामा जी के मुख से चरित होता है। जितने भी सुंदर साथ हमारे सतगुरु है, सबके अंदर राज्य की बैठक है।
बिल्कुल प्रणाम जी। और बीतक साहब के अकॉर्डिंगली Rajji और श्यामा जी जो हैं वो मूल सतगुरु हैं हमारे। उसके बाद तो बैठक होती है, पर सतगुरु ब्रह्म और उसका आनंद दोनों हैं सुंदर साथ जी। तो सतगुरु Rajji और श्यामा जी को कहा गया। उसके बाद क्या बताया गया था सुंदर साथ जी बताएंगे। सतगुरु ब्रह्मानंद है, नेक्स्ट चरण क्या आता है? नेक्स्ट चरण क्या आता है जी? अरे वाह, बहुत सुंदर। अनीता त्यागी दीदी प्रणाम जी। जी आपकी आवाज नहीं आ रही दीदी, कोई बात नहीं, नो वरीज। हाँ जी, चंद्रकांता आंटी, चंद्रिका बेन प्रणाम जी।
सूत्र है अक्षर रूप, अक्षर रूप को सूत्र का है,
बिल्कुल। अच्छा, अक्षर ब्रह्म उनको सूत्र क्यों कहा गया?
क्योंकि उनके द्वारा ही हम परमधाम अक्षर और अक्षर के जोड़ान वाले वहां से हम वहां पहुंच सकते हैं।
जी बिल्कुल, क्योंकि वो जैसे यज्ञोपवीत होता है उसको सूत्र से वो किया गया था, कंपैरिजन किया गया था। तो जैसे यज्ञोपवीत से सोचते हैं ना परमात्मा से मिलन हो जाता है, तो ये बीच में कड़ी की भूमिका निभाते हैं, उधर संकेत करते हैं परम धाम की ओर, राज्य की ओर, इसलिए इनको बीच में जोड़ने वाला सूत्र धागा होता है ना सुंदर साजी। जैसे अभी युगल किशोर के बीच में उन्होंने क्या जोड़ दिया था, संबंध जोड़ दिया था, इस प्रकार वो एक धागे से अक्षर ब्रह्म हमें उनसे जोड़ते हैं, इसलिए उनको सूत्र कहा गया। आगे सूत्र है अक्षर, उसके बाद सुंदर साथ जी सूत्र है अक्षर रूप, उसके बाद क्या आती हैं, ये आती हैं, हैंड रेज करेंगे जल्दी से, उनके बाद ये आती हैं, ये जो दिखाई दे रही हैं यहाँ पे जी। हाँ जी, प्रफुल्ला बेन प्रणाम जी।
हाँ जी, शिखा सदा तीन से परे।
बिल्कुल सही, अति सुंदर। शिखा सदा तिन से परे। अब स्वामी जी शिखा के बारे में बहुत विस्तार से बताएंगे। पहले टीका में श्लोक पढ़ते हैं, ये शायद बीतक चर्चा में भी उनकी आया होगा मोस्ट प्रोबेबली, तो चर्चा में पढ़ लेंगे। हमने यहाँ तक पढ़ा था। अब कहते हैं 700 श्लोकों की Gita पढ़ने के लिए तो कह रहे हैं, किंतु Ved दर्शन पढ़ने से मना कर रहे हैं कि मनुष्य पढ़ ही नहीं सकता Ved और दर्शन। ऐसे पौराणिक महात्मा इस देश को जी थोड़ा बड़ा कर दो ताकि सभी सुंदर साथ जी को दिखाई दे, पढ़ने में तकलीफ ना हो। ऐसे पौराणिक महात्मा इस देश को और भारतीय संस्कृति को रसातल में ले जाते हैं। ये सबको शिक्षा से वंचित करते हैं, जो Ved और ये ग्रंथ पढ़ने से मना करते हैं। पहले कहा शूद्र ना पढ़े, उसके बाद कहा स्त्री ना पढ़े, फिर कहा वैश्य ना पढ़े, फिर क्षत्रिय भी ना पढ़े, और कह देते हैं अब कोई भी ब्राह्मण Gita के अतिरिक्त कुछ ना पढ़े। इसके, इससे बड़ा दुर्भाग्य और कुछ नहीं हो सकता। आप देखेंगे बड़े बड़े संस्थान बने हुए हैं Bible की शिक्षा देने के लिए, Quran की शिक्षा देने के लिए। सुंदर साथ जी, यहाँ ऑस्ट्रेलिया में भी जो मुसलमान भाई होते हैं, हर एक का बच्चा पढ़ने जाता है, Quran अवश्य पढ़ने जाता है। Bible के भी हर संडे लेकर जाते हैं चर्च में या वहां पर सेवा सिखाने के लिए, या फिर, और हमारे हिंदुओं में ऐसा कुछ नहीं होता। यहाँ रहकर भी हम केवल कर्म कांड करते हैं, विदेशों में आकर भी और अपने देश में भी। ये बिल्कुल सत्य कहा है स्वामी जी ने। पौराणिक हिंदुओं ने ना तो Ved पढ़ा, क्योंकि स्वयं ही पढ़ने की आदत नहीं है तो अपने बच्चों को कैसे सिखाएंगे, ना किसी को पढ़ने दिया। बस सबको लगा पत्थर पूजा में, मूर्ति पूजा में, गादी पूजा में, और यहीं से हिंदू धर्म का पतन होना शुरू हो गया। जो समाज शिक्षा से, केवल लौकिक शिक्षा नहीं सुंदर साथ जी, अलौकिक शिक्षा से दूर हो जाता है, उसका पतन निश्चित होता है। हजार वर्षों तक ये देश गुलाम बना रहा, लेकिन इनको सावचेत कौन करेगा? इसीलिए ज्ञान का प्रकाश ही सबको जागृत करने वाला है। हरिद्वार का शास्त्रार्थ हो रहा है, हिंदू समाज के मूर्धन्य विद्वान वहां एकत्रित हैं और उनका ज्ञान कितना उथला है। एक एक दर्शन के आचार्य वहां बैठे हैं, लेकिन कितनी भ्रांतियों से वे ग्रसित हैं। वे स्वयं क्या बोल रहे हैं उन्हें समझ में नहीं आता। उनमें से कोई वेदांत का विद्वान है, कोई सांख्य का, तो कोई योग दर्शन का विद्वान है। जब तक कोई अंग उपांग सहित एक Ved ना पढ़ ले, अष्टाध्यायी, महाभाष्य, काशिका ना पढ़ ले, दर्शन उपनिषद ना पढ़े, तब तक तो उसको विद्वान माना ही नहीं जाता। लेकिन ये श्रीमान जी कहते हैं केवल Gita पढ़नी चाहिए और ग्रंथों को पढ़ना मनुष्य के बस में नहीं है। तो ग्रंथ बनाए किसने हैं? आखिर छह दर्शन ऋषियों ने ही तो बनाए हैं, और ऋषि भी तो मनुष्य ही होते हैं। हाँ, मनुष्यों से थोड़ी ऊंची स्थिति होती है क्योंकि उनमें त्याग और तप होता है। अब चलते हैं शिखा की तरफ। शिखा सदा तिन से परे, चेतन चिद जो अनूप। एक एक सुंदर साथ को पद्धति दिल में बस जानी चाहिए। लास्ट में सारे सुंदर साथ बोलेंगे जब हमारी पद्धति यहाँ पर समाप्त होगा ये प्रसंग, एक एक सुंदर साथ हमारी पद्धति सुनाएगा। हम शिखा किसको मानते हैं, केवल याद नहीं करनी, उसका अर्थ क्यों शिखा मानते हैं, किसको मानते हैं? जो चेतन हो, चिदघन स्वरूप हो। और वो कौन है? वो Rajji हैं। चिदघन स्वरूप क्या है? परमात्मा सत चित आनंद है। जैसे मैं यहाँ बैठा हूं, मेरा दाहिना, स्वामी जी कह रहे हैं मेरा दाहिना हाथ हो गया सत, बायां हाथ हो गया, यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है आनंद आना चाहिए, हो सकता है मैं गलत हूँ। दूसरा बायां हाथ हो गया आनंद और हृदय हो गया चित्त, हृदय यानी Rajji, दायां बायां हाथ सत और आनंद। जो मेरे अंदर चेतना है उसी से, ये देखिए जो चित्त है, जो चेतन है, जो हृदय है, उसी से ही सत है, उसी से ही दायां हाथ है, उसी से ही बायां हाथ है, उसी से ही सत है, उसी से ही आनंद है। जैसे मेरे शरीर में जब तक जीव है यानी चेतना है काल माया में, तब तक दायां हाथ भी है और बायां हाथ भी है। चिदघन स्वरूप कौन है? श्री Rajji. चिदघन स्वरूप से ही हृदय उनका ही है सुंदर साथ जी। श्री Rajji का हृदय ही पूरे परम धाम में केवल एक दिल, और वही है चिदघन स्वरूप जो दाएं बाएं दोनों को चलाते हैं। चिदघन स्वरूप, ये भी एग्जाम्पल दिया है केवल। चिदघन स्वरूप से ही सत अंग अक्षर ब्रह्म है और चिदघन स्वरूप से ही आनंद अंग श्यामा जी हैं। इसका तात्पर्य क्या है? Rajji से ही अक्षर ब्रह्म है और Rajji से ही श्यामा जी हैं। सच्चिदानंद पर ब्रह्म का जो चिदघन स्वरूप है उसकी शोभा को किसको कहते हैं शिखा? Rajji की शोभा को हम शिखा मानते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि क्या बताया था उन्होंने, बालों, बालों में जो बिल्कुल बीच में पंडित या चोटी जो रख लेते हैं और बाकी पूरा सिर वो मुंडवा देते हैं, क्यों रखते हैं? उसको शिखा मानते हैं। तो वहां पर कहते हैं दसवां द्वार होता है, वहां पे ध्यान करना होता है। हमें ध्यान कहाँ करना होता है सुंदर साथ जी? Rajji की शोभा में हमें चितवन लगानी होती है, इसलिए इसको शिखा मानते हैं। एक एक बात को समझ कर करना है इस बार अपनी पद्धति को, ऐसे ही नहीं शिखा सदा इनसे परे, नहीं नहीं नहीं, क्यों, कौन, किसको शिखा मानते हैं, क्यों मानते हैं, आखिर इन्हीं को क्यों मानते हैं। हम ध्यान कहाँ करते हैं? पर ब्रह्म की शोभा में, अर्थात नख से शिख तक जो Rajji की शोभा है। हमें दसवें द्वार में नहीं करना होता सुंदर साथ जी, तो हमारी शिखा क्या हुई? उनमें हम ध्यान करते हैं। धनी जी की नख से शिख तक की शोभा हमारी शिखा है। शिखा के स्थान दसवें द्वार में नहीं, शिखा क्यों रखी जाती है? ये दसवें द्वार का प्रतीक है। जो दसवें द्वार में ध्यान करेगा मोक्ष को प्राप्त करेगा, और जो Rajji की शोभा सिंगार नख से Sikh तक वहां पर ध्यान करेगा वो किसको प्राप्त करेगा? वो तो धनी को ही प्राप्त कर लेगा। सुंदर साथ जी, सेवन है पुरुषोत्तम। अब आगे चल रहे हैं। शिखा सभी सुंदर साथ जी को समझ में आ गई? एक बार एक सुंदर साथ जी हैंड रेज करके बताएंगे शिखा किनको कहा गया ताकि रिपीट हो जाए, किनको कहा गया और क्यों कहा गया, दुनिया की शिखा कहाँ होती है, हमारी शिखा कहाँ पर है। जी जी, बाकी सुंदर साथ को नहीं समझ में आया अभी सभी हैंड रेस करेंगे, बहुत इजी है। शिखा तो राज, Rajji के बिना कौन है सुंदर साथ जी। मुकेश भैया प्रणाम जी।
प्रणाम जी सुंदर साथ जी। शिखा हमारे राज्य के जो स्वरूप है उन, उनको उनको ध्यान करना, राज्य कंप्लीट स्वरूप, चरणों से शुरुआत करनी है, वही हमारी मतलब शिखा है।
जी बिल्कुल, अति सुंदर, प्रणाम जी। अनीता त्यागी दीदी एक बार बता दीजिए, प्रणाम जी। आज आवाज नहीं आ रही अनीता दीदी। सुनीता सिंगल दीदी प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी, प्रणाम जी सुंदर साथ जी। शिखा हम राज्य को मानते हैं, क्यों? क्यों चेतन है और वो चितगन स्वरूप है, और हम राज्य के नख से Sikh तक की शोभा को निहारेंगे तो हम राज्य के दर्शन कर पाएंगे, राज्य के पास जा पाएंगे। तो हम तो शिखा अपने वो सतचित और आनंद भी हैं, तो हम राज्य को ही शिखा मानते हैं। लेकिन दुनिया वाले शिखा मानते चोटी को, जो कि ऊपर सिर के ऊपर में बीच में गुच्छा रखते हैं ना, उसी को शिखा मानते हैं। लेकिन हम अपने धनी को ही शिखा मानते हैं।
जी बहुत सुंदर, अति सुंदर। दुनिया वाले दसवें द्वार को यहाँ पे शिखा मानते हैं, उसकी, उसकी थोड़ी सी सिक्योरिटी, उसको सेफ रखने के लिए वहां बाल छोड़ दिए जाते हैं, चाहे पूरे सिर से मुंडन कर दिया जाए, पर उस शिखा को सेफ्टी देने के लिए वहां रख दिए जाते हैं। बहुत सुंदर। अब आगे है शिखा सदा तिन से परे, और आगे है सेवन है पुरुषोत्तम, चेतन चेतन चित्त जो अनूप, चौपाई पूरी ये है, सेवन है पुरुषोत्तम। अब किसका सेवन करते हैं? पुरुषोत्तम का। पुरुषोत्तम अर्थात पुरुषों में जो उत्तम हो। Gita में तीन पुरुष बताए गए हैं, ध्यान से सुनेंगे, इसको रिपीट करेंगे सुंदर सा जी। मनीषा गर्ग जी आपने हैंड रेस किया, मुझे बहुत अच्छा लगा। द्वाविमो पुरुषो लोके क्षर क्षरश्चाक्षर, यानी क्षर च अक्षर एव च क्षर सर्वाणि भूतानि कूटस्थो अक्षर उच्यते, अर्थात सभी भूत क्षर हैं। अब भूत के दो अर्थ होते हैं, भूत का अर्थ प्राणी भी होता है, जो कूटस्थ है वो अक्षर कहलाता है, और जो संपूर्ण प्राणी वर्ग है वो क्षर कहलाता है। यहाँ पे तो सब क्षय हो जाएगा, अक्षर ब्रह्म जी तो नहीं होते हैं ना, योग माया तो क्षर नहीं है, वो अक्षर कहलाते, कूटस्थ है। श्लोक एक ही है, मान्यताएं इसकी अलग-अलग हो जाती हैं। आगे श्री Krishna जी कहते हैं उत्तमः पुरुष पुरुषस्त्वन्यः परमात्मे इति उदाहृत है।
यो लोकत्रयमाविश्य विभर, विभर्ति अव्यय ईश्वर है। उत्तम पुरुष तो दूसरा ही है। उत्तम पुरुष, उत्तम इसलिए आता है यहाँ पे, वो होती है, ये होती है सुंदर साथ जी, उत्तम पुरुष है त्वन्य, उत्तम पुरुष तो त्वन्य, दूसरा अन्य ही कोई है। परमात्मे त्युदार्यते, यानी परमात्मा कौन है? उत्तम पुरुष है, कोई अन्य ही है। यानी अन्य का मतलब क्या हुआ? ना तो वो ये प्राणियों में है, क्षर में है, ना अक्षर में है, वो कोई अन्य ही है। हिंदू समाज कहेगा हम श्री Krishna जी को मानते हैं, Gita का सम्मान करते हैं, लेकिन Krishna जी की बात को नहीं मानेंगे, ना हम Gita की बात को मानेंगे। ये हिंदू समाज का मूल मंत्र है। योगेश्वर श्री Krishna कहते हैं तीन पुरुष है, क्षर, अक्षर और उत्तम पुरुष। परमात्मा कहलाने की शोभा केवल उत्तम पुरुष अक्षरातीत को है। यस्मात् क्षरात, क्यों सुने हम इन श्लोकों को? अब तो श्लोकों से ना हमें डर लगता है, ना ही उनसे ऐसा होता है कि क्यों सुने। हमें पता है Vedo के श्लोकों में भी कितना प्रेम और कितनी पहचान पिया जी ने दी है, इसलिए ध्यान से सुनते हैं हम। यस्मात् क्षरात अतीतो हम अक्षरादपि च उत्तम है, वेदे च लोके अस्मिन् प्रथितः पुरुषोत्तम है। क्षर से परे अक्षर है, यस्मात् क्षरात, क्षरात क्षर से भी परे अक्षर है, अक्षरादपि च उत्तम है, अक्षर से भी परे उत्तम पुरुष अक्षरातीत है। वेदे च लोके, Ved और लोक में अस्मिन प्रथित है पुरुषोत्तम है, वही पुरुषोत्तम कहा जाता है। ये कोई सिंधी हमें समझ में आ जाती है तो ये क्या चीज है सुंदर साथ जी, हमें सब समझ में आ जाता है। जब Rajji समझाने पे आते हैं तो संस्कृत भी अंदर चली जाती है। यहाँ चौपाई में कहा गया है सेवन है पुरुषोत्तम। हम किसकी उपासना करते हैं? पुरुषोत्तम अक्षरातीत की। Gita प्रेस की टीका में क्या अर्थ कर दिया जाएगा? ये शरीर है अक्षर, अक्षर है जीव, अक्षरातीत है विष्णु भगवान या फिर नारायण। घुमा फिराकर विष्णु भगवान जी और नारायण जी से आगे ये सोच भी नहीं सकते, जबकि Taartam वाणी सारे भेद खोलने वाली Taartam वाणी के अनुसार नारायण क्या है? जिनको ये अक्षरातीत कह रहे हैं वो तो अक्षर है। इस सृष्टि की उत्पत्ति कैसे हुई है? नारायण के संकल्प से हुई है। नारायण जी का प्रकटन कहाँ से होता है? मोह सागर से। ये आदि नारायण जी की बात की जा रही है। मोह सागर में जिनका निवास है उनमें अक्षर का मन प्रतिबिंबित होता है तो वो नारायण कहलाते हैं। आपो नारा इति प्रोक्ता, आपह कहते हैं मोह तत्व को, जिसको कहते हैं नार। आपो नारा, मोह तत्व को नार कहते हैं, और जिसको कहते हैं नार आपो नारा इति प्रोक्ता, और उसमें आपो है नर सूनवह, उसमें अयन अर्थात ता यदस्य अयनम पूर्वम तेन नारायण स्मृत है, अर्थात उसमें अयन, अयन होता है, हम लोग घरों के बाहर भी लिखते हैं ना अयन, तो उसका अर्थ होता है जिसका निवास हो। तो नार में जिसका निवास हो, मोह तत्व में जिसका नार अयन, नार अयन, नार मतलब मोह तत्व, अयन मतलब कितना सुंदर सुंदर साजी, नार मोह तत्व, अयन मतलब उसका निवास। तो मोह तत्व में जिनका निवास हो वो नारायण कहलाएगा। उसका असल रूप कहीं और है। वह कौन है? अक्षर, क्योंकि वो उधर से मूल रूप से तो अक्षर जी से पूरा खेल चल रहा है ना। अक्षर के मन का स्वरूप, मन का स्वप्न में जो रूप है वह नारायण है। जैसे मैंने कल भी, स्वामी जी कहते हैं, जैसे मैंने कल भी आपको दृष्टांत दिया था, यदि आप सरसावा में सो गए और स्वप्न में आप मुंबई चले गए, तो जैसा आपका सरसावा में रूप है वैसा ही हूबहू एक रूप मुंबई चला जाएगा। आपको जब यहाँ कोई उठा देगा तो मुंबई वाला रूप समाप्त हो जाएगा, मुंबई वाला रूप हो गया नारायण। जैसे आपने मुंबई में जाकर किसी दुकान से कोई सामान खरीदा, उतने में कोई अपराधी आ गया, उससे आपकी मारपीट हो गई, उसने आपको चांटा मार दिया, चांटे के कारण आपकी नींद यहाँ, यहाँ खुल जाती है, कहाँ? सरसावा में। तो आप क्या देखते हैं, मैं तो सरसावा में अपने घर पर ही सो रहा हूँ, मैं तो स्वप्न में मुंबई गया था, वास्तव में मुंबई में नहीं था। उसी तरह से अक्षर ब्रह्म माया से सर्वथा परे निर्गुण है, क्योंकि मुंबई से बिल्कुल परे सरसावा में है। तो वो नारायण क्या कहते हैं, जब उनका मन, अक्षर ब्रह्म निर्गुण है, वो सर्वथा परे, वो तो परम धाम में है, और जो उनकी लीला भी होती है वो योग माया भी काल माया से सर्वथा परे है। जब उनका मन इस मोह के मंडल में प्रवेश करता है तो वह नारायण, नारायण यानी नारायण कहलाता है, जो क्षर का स्वरूप है, क्योंकि वो सांकल्पिक मन है, स्वाप्निक मन है, और उसके स्वप्न में सारा जगत, सूरज, चांद, सितारे बने हैं। कितनी सिंपली, कितना सिंप्लीफाई करके समझा दिया स्वामी जी ने। तुलसीदास जी ने यहीं का वर्णन किया है, शंभु विरंच विष्णु भगवाना, उपजहि जासु अंश ते नाना, जिसके अंश मात्र से अनेकों नाना प्रकार के ब्रह्मा विष्णु शिव उत्पन्न होते हैं। करोड़ों ब्रह्मांड, करोड़ों भी नहीं, वो भी गिनती में बोला, अनेकों ब्रह्मांड, उनके अनेकों ब्रह्मा विष्णु महेश। एक नारायण के अंश मात्र से अनेकों ब्रह्मा विष्णु शिव उत्पन्न होते हैं। नारायण से परे अक्षर है और अक्षर से परे कौन है? अक्षरातीत है। दुनिया नारायण को ही अक्षरातीत पर ब्रह्म परमात्मा मान लेती है और कुछ लोग तो विष्णु भगवान को परमात्मा मान लेते हैं या विष्णु जी के 24 अवतारों को ही परमात्मा मान लेते हैं। पर हमें तो पता है ना सुंदर साथ जी, अब कोई श्री राम तो कोई वराह तो कोई कच्छप का भक्त हो गया। आप ऋषिकेश चले जाइए, सभी अवतारों की मूर्तियां बनी है। कोई ये तो विचार नहीं करता कि वास्तव में Gita में परमात्मा किसको कहा गया है। क्या Gita में विष्णु भगवान जी को परमात्मा कहा गया है? विष्णु के अवतारों को परमात्मा कहा गया है? क्या नारायण को परमा, नारायण यानी आदि नारायण, क्या उनको परमात्मा कहा गया है? उत्तर मिलेगा नहीं। आप किसी भी हिंदू से पूछिए आप किसकी भक्ति कर रहे हैं, तो प्राय विष्णु, शिव, देवी या गणेश जी का नाम लेगा। विष्णु का अर्थ जो व्यापक सत्ता वाला है वो तो ठीक है, लेकिन ये कहना कि नारायण ही परमात्मा है, व्यापक सत्ता विष्णु जी की इस ब्रह्मांड में कहते वो तो ठीक है, लेकिन नारायण ही परमात्मा है ये उचित नहीं है। बड़े बड़े विद्वान सन्यासियों के पास जाइए तो वे भी नारायण को ही परमात्मा मानेंगे। सोचिए सुंदर साथ जी, क्या मिल गया है हमें, कौन सी कुंजी दे दी है और पूरा खजाना हमें दे दिया है। ये कितनी भक्ति कर रहे हैं, कितनी तपस्या कर रहे हैं, फिर भी कहाँ तक पहुंच रहे हैं। साहिबी पता लग रही है ना सुंदर साथ जी, ब्यूटीफुली डिपिक्टेड इन श्री ब्रह्मवाणी। कल भी एक चौपाई एक सुंदर साथ जी ने मुझे भेजी, अति सुंदर। आप श्री मुखवाणी में ऐसी चौपाइयां ढूंढने का प्रयत्न कीजिएगा यदि मिल जाए। पहले पातशाही फिर इश्क लिखा हुआ है, उसमें भी यही लिखा हुआ था, सनंद की चौपाई थी सुंदर साथ जी। पातशाही और फिर इश्क की पहचान करानी है। ये पातशाही जब तक पता नहीं लग जाती ना हमें, हम इससे बचते फिरते हैं, हमें क्या लेना देना, हमें तो पता लग ही गया है। पातशाही अभी पता नहीं लगी, बड़ी आसानी से मिल गए हैं हमें। हरिद्वार की भी तक बार बार इशारा करती हुई कि ये तेरे लिए है, यहाँ कोई हरिद्वार के संत नहीं बैठे हुए, तो लिखने की क्या जरूरत थी, हमारे लिए ये लिखा गया है एक एक शब्द। आज स्वामी जी को ये सब बोलने की क्या जरूरत थी। सुंदर साथ जी हरिद्वार के संत नहीं बैठे, कोई सुंदर साथ को सुना रहे हैं सबको, ताकि हमें उनकी पातशाही की पहचान हो जाए। किसकी ब्रह्म अंगनाएं हैं हम, जिसके लिए ये ब्रह्मांड तरस रहा है। कहते हैं जबकि Gita कहती हैं कि वो पर, वो नारायण क्षर पुरुष हैं, आदि नारायण जो हैं वो क्षर पुरुष हैं। क्षरः सर्वाणि भूतानि, महाप्रलय में सभी प्राणियों, भूत के स्तू, स्थूल, सूक्ष्म, कारण, महाकारण शरीर लय को प्राप्त हो जाते हैं। इसलिए इनको क्षर होता है, मिट, क्षय हो जाने वाला, मिट जाने वाला। जो कूटस्थ है, मिटता नहीं है, वह अक्षर कहलाता है। कूटस्थ किसको कहते हैं? आकाश में सूर्य चमक रहा है, पृथ्वी की धूल सूर्य में नहीं पहुंच सकती, पृथ्वी का अंधकार सूर्य में नहीं पहुंच सकता, कीचड़ सूर्य तक नहीं पहुंच सकता, वह दृष्टा होकर देख रहा है। बस इतनी सी बात है। जो जन्म मरण उत्पत्ति लय से परे है उसको कूटस्थ कहते हैं। जिसकी इच्छा मात्र से करोड़ों ब्रह्मांड बनते हैं उनको अक्षर ब्रह्म कहते हैं। वेदांत में लिखा है जन्म आदि अस्य यतः, जिससे सृष्टि की उत्पत्ति, पालन और संहार हो। जन्म आदि अस्य यतः, उत्पत्ति, पालन और संहार हो, उसको अक्षर ब्रह्म कहते हैं। उपनिषद में क्या लिखा है? अक्षरात संभवती इह विश्वम, अक्षर से ये सारा विश्व संभव होता है। सुंदर साजी, अक्षर से सारी सृष्टि पैदा होती है। कहीं जीव को तो अक्षर नहीं लिखा, लेकिन बड़े-बड़े विद्वान भी इसको उसी रूप में मानते हैं। शरीर को अक्षर, जीव को अक्षर और नारायण को अक्षरातीत मान लेंगे। शरीर को अक्षर, जीव को अक्षर, उनको पता ही नहीं जीव का भी विनाश हो जाता है महाप्रलय में, और नारायण अक्षरातीत। श्री Taartam वाणी के अनुसार नारायण, हम तो जहां से वो खत्म करते हैं ना, नारायण अक्षरातीत आदि नारायण जी, वहां से Taartam वाणी स्टार्ट करती हैं। सुंदर साथ जी देखिए लिमिट्स क्या है हर एक की, हमें अनलिमिटेड दे दिया है Rajji ने। श्री Taartam वाणी के अनुसार नारायण क्षर, जहां उन्होंने खत्म किया वहां से शुरू किया। आ, नारायण ही क्षर है, अक्षर बेहद और परमात्मा अक्षरातीत हैं। आप किसी हिंदू से कहिए कि विष्णु जी की भक्ति ना कीजिए, राम जी की भक्ति ना कीजिए, नारायण जी की भक्ति ना कीजिए, केवल उत्तम पुरु-, पुरुष अक्षरातीत की कीजिए, तो वो कहेगा कि आप ये नया ज्ञान कहाँ से ले आए हो। Shri Prannath जी सबको यही समझा रहे हैं कि जिस जिस श्रीमद् भगवत Gita को तुम प्रतिदिन पढ़ते हो उसी में लिखा है सेवन है पुरुषोत्तम। हम उत्तम पुरुष अक्षरातीत की भक्ति करते हैं। Gita में योगेश्वर श्री Krishna कहते हैं कि हे अर्जुन, तमेव शरणम गच्छ, तू उस उत्तम पुरुष अक्षरातीत की शरण में जा। भावेन भारत तत्प्रसादात, उनके प्रसाद से पराम शांतिम स्थानम प्राप्य, प्राप, प्राप्स्यसि शाश्वतम। क्या प्राप्त होगा तुम्हें? पराम शांतिम स्थानम शाश्वतम। क्या समझ में नहीं आता सुंदर साथ जी? सारी संस्कृत हमारे अंदर जब पिया देने पे आते हैं ना, भाषा का भी कोई भेद नहीं रहता, स्थान का कोई भेद नहीं रहता, व्यक्ति का कोई भेद नहीं रहता, भाषा का कोई भेद नहीं रहता। ये Rajji ने बताया, प्रेम मंदिर बनेंगे तो प्रेम से सारी भाषाएं भी एक जैसी लगेंगी, सारे स्थान भी एक जैसे लगेंगे, और जिन जिन के अंदर से धनी अपनी वाणी की गुंजायमान कर रहे हैं वो सुंदर साथ एक जैसे लगेंगे, पर सतगुरु अलग ही चमकेगा। उससे तो पता लग जाएगा कि इस समय, इस प्रेजेंट में ये कहाँ से आ रहा है। वैसे तो मूल Prannath जी से और मूल स्वरूप से आ रहा है जी, उसकी कृपा से कहते हैं तू उस उत्तम पुरुष अक्षरातीत की शरण में जा, तमेव शरणम गच्छ, और उसकी कृपा से शाश्वत शांति तुम्हें प्राप्त होगी, शाश्वतम शांतिम। लेकिन सारा संसार, विशेषकर हिंदू समाज, तो अपने ही धर्म ग्रंथों की बात मानने को तैयार नहीं है कि हम किसको परमात्मा माने। आप देखिए, कहीं शालिग्राम को परमात्मा माना जा रहा है, कहीं कोई शिवलिंग पर फूल पानी चढ़ा रहा है, कोई दूध चढ़ा रहा है। जरा ये तो सोचिए कि Gita के किसी श्लोक में क्या शिवलिंग का वर्णन है? क्या Gita के किसी श्लोक में पूजा लिखी है? वेदांत के किसी सूत्र में या Ved में कहीं लिखा है? जब कुछ लिखा ही नहीं तो कलयुग में तुलसीदास जी ने अपने ग्रंथ में लिख दिया कि रामेश्वरम में आकर जो गंगा का जल चढ़ाएगा उसके करोड़ों जन्मों के पाप मिट जाएंगे। तुलसीदास जी कोई Ved वेत्ता ऋषि नहीं है, वे संत हैं। उनकी भावना थी तो लिख दिया। वाल्मीकि रामायण में तो ऐसा नहीं लिखा है। विमान से आते समय श्री राम सीता जी को दिखाते हुए कह रहे हैं कि देखो सीता, अत्र पूर्वम महादेवम प्रसादम कुरु विभु, मैं और लक्ष्मण यहाँ उसका ध्यान करते थे। सेतु बंध इति व्याख्यातम, जो परमात्मा देवताओं का भी देवता है, यह जो रामेश्वर का मंदिर, रामेश्वरम का मंदिर बना है, ये राम नाम के दूसरे राजा ने बनवाया है। मर्यादा पुरुषोत्तम राम ने कोई मंदिर नहीं बनवाया। उस युग में मंदिर बनते ही नहीं थे, वो तो Ved का युग था। जगह जगह गुरुकुल हुआ करते थे, घर घर में हवन कुंड होते थे, लोग Ved मंत्रों से संध्या करते थे, हवन करते थे। ये पत्थर पूजा उस समय नहीं होती थी। ये जड़ पूजा शुरू हुई है महाभारत काल के पश्चात, जब वेदों का पठन पाठन समाप्त हो गया, बौद्ध और जैन, बुद्ध और महावीर की मूर्तियां बनाने लगे, तो इनकी देखा देखी पौराणिक हिंदुओं ने भी अपने अवतार बना लिए। उन्होंने 24 तीर्थंकर बनाए, तो इन्होंने विष्णु जी के 24 अवतार बना लिए। ऋषभ देव से जी से लेकर महावीर स्वामी जी तक जैन मत की 24 मूर्तियां बनाई गई, तो इन्होंने सोचा हम क्यों कम रहे, इन्होंने भी अपने 24 अवतार किए तो मूर्तियां बनाकर पूजने लगे। Ved का पठन पाठन समाप्त हो गया जब ज्ञान नहीं रहा। मेन पर्पस क्या है ये सब कुछ लिखने का सुंदर साथ जी? ज्ञान पे फोकस करना है। ये किसको बता रहे हैं? हमें बता रहे हैं। खाली हिंदू समाज की बात की पीड़ा नहीं है ये, ये पीड़ा हमारे लिए झलक रही है सुंदर साथ जी। कहीं हम भी श्री Taartam वाणी के ज्ञान को छोड़कर Rajji का अवतार तो नहीं मानते ना, इनमें भी Rajji, इनमें भी Rajji, ये भी ऐसे, बिल्कुल नहीं करनी है गलतियां। ये हमें बताया जा रहा है, ये वाला जी, ये पिया जी, ये धनी जी, कोई नहीं हो सकता Prannath जी के बिना। नोबडी एल्स can be. उनको शोभा मिली है और वो स्वयं श्री Rajji ने दी है। हमारे पास, हमारे पास खुद का तो पता नहीं है अंदर कौन बैठा है, हमारे कौन सी आत्म बैठी है। रहनी देखकर पता भी लगता है बैठी है कि नहीं बैठी है। हम कैसे किसी को उपाधि दे सकते हैं? दूर रहिए सुंदर साथ जी, हम भी कहीं अवतार तो नहीं गढ़ रहे हैं ना। ये हमारे समाज में कहीं ये बुराई पैदा तो नहीं होती जा रही ना। हमेशा इन चीजों से दूर रहिए। जो ब्रह्मवाणी से जुड़ेगा, जो Taartam ज्ञान से जुड़ेगा, वो इस सब में नहीं फंसेगा। सुंदर साथ जी, मूल स्वरूप से जुड़िए, Prannath जी से जुड़िए। इस काल माया में और कोई आसरा नहीं है। सतगुरु जिनसे ब्रह्मवाणी की वर्षा होती हो, एग्जैक्टली अकॉर्डिंग टू श्री Taartam वाणी, उनसे ले लीजिए सुंदर साथ जी। पर उस तन को भी अक्षरातीत की शोभा हम नहीं दे सकते, हमें ये अधिकार नहीं है। जब ज्ञान नहीं रहा, यदि ब्रह्मवाणी से हमारा समाज भी दूर होता रहा तो सुंदर साथ जी क्या बनेगा हमारे समाज का, ये बता रहे हैं स्वामी जी। जब ज्ञान नहीं रहा, जो मन में आया वही कर दिया, यहीं से भटकाव शुरू होता है। मनुष्य का पथ प्रदर्शक कौन है? ज्ञान है सुंदर साथ।
जिससे कभी नहीं भूल सकते। यदि Taartam वाणी का ज्ञान हमारे अंदर चला गया ना, कभी नहीं भूल सकते। हम कभी किसी के भी, किसी के मुख से निकला हुआ प्रसाद नहीं खाएँगे। बहुत सुंदर कल डॉक्टर प्रवीण जी ने कहा कि प्रसाद क्या है, ये ब्रह्मवाणी प्रसाद है हमारे लिए पिया जी का, इसको ग्रहण कीजिए। मैंने देखा है सुंदर साथ अपने मुख से निकाल के प्रसाद देते हुए मैंने देखा है। सुंदर साथ जी, ऐसी मान्यताएँ हमारे समाज में मान्य नहीं होनी चाहिए। Rajji का प्रसाद जाहिरी भी खाना है तो धनी जी को भोग लगाया हुआ प्रसाद खाइए, ये गुनाह हमने नहीं करने हैं दुनिया जैसे। और बातुनी प्रसाद रोज ग्रहण कीजिए, Taartam वाणी अंदर जाएगी ना, वो फल दे देगी। सुंदर साथ जी, मानव जीवन सफल हो जाएगा। और मानव जीवन छोड़िए, पिया से मिलन करना है हमने तो। अब, अब ये मानव जीवन सफल होना ही होना है, क्योंकि जैसे ही धनी से मेरा मिलन हुआ, इसकी सफलता तो साइड में बोनस में मिल जानी है। ये जीव को तो लॉटरी निकल आनी है इसकी, मेरी आत्मा को आनंद चाहिए पिया जी। अब गोत्र, अब यहाँ तक सुंदर साथ जी, अभी तक ये किन की बात हो रही थी, क्या एक्सप्लेन करने की कोशिश हो रही थी यहाँ पे, कौन सा, कौन सा अगला चरण एक्सप्लेन किया जा रहा था, किनको याद है? ये इतनी सारी बातें बीच में हुई, पर क्या चरण क्या था जिसके बारे में बात कर रहे थे? नीलम मिड्डा दीदी प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी। सेवन है पुरुषोत्तम, उत्तम पुरुष का हमने ध्यान करना है, किसी और को नहीं करना।
बिल्कुल बिल्कुल सही, अति अति सुंदर। सेवन है पुरुषोत्तम, उत्तम पुरुष का ध्यान करना है। कहते हैं if you have capability then why settle for less. अगर आपके पास, इंग्लिश में बोलते हैं यहाँ, अगर आपके पास कैपेबिलिटी है तो आप कम पे क्यों रुक रहे हो? Why settle for less? आप कम पे, जीव सृष्टि हो, रुको कम पे। आपके पास कैपेबिलिटी ही नहीं है उसको पाने की, रुक जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ईश्वरी सृष्टि है, ईश कहते हैं हम ब्रह्म सृष्टि हैं। सुंदर साथ जी सुनना भी पसंद नहीं करते जीव, जीव सृष्टि और ईश्वरी सृष्टि। Then why settle for less? उसके दर्शनों से के नीचे कुछ एक्सेप्ट ही क्यों करते हैं? माया की कामनाएँ ब्रह्म सृष्टि नहीं किया करती। We are settling for less. हमें नहीं सेटल होना कम, कम पे तो मानना ही नहीं है। पिया बोले ये ले ले ना, मुझे नहीं मानना, मुझे तो तेरे दर्शन ही चाहिए। पिया जी, we are not going to settle for less in this जन्म नाउ। बहुत सारे बर्थ हमने ले लिए, आत्मा पता नहीं किन किन जीवों पे बैठ के आ गई, पर अब ये जीव लेस के लिए सेटल होने वाला नहीं है। बहुत सुंदर हमारे हमारे थंबनेल बनाने वाले भाई ने एक बार बहुत सुंदर बात कही थी, मुझे वो बात याद आ गई उनकी। मैंने उनको कहा कि भाई सुंदर साथ आपसे मिलना चाहते हैं, इस किताब में कृपया आपका नाम लिखते हैं, आपने बहुत मेहनत की है। कुछ नहीं बोले सुंदर साथ जी। अगले दिन उनका कॉल आया, मैं पूरी रात सो नहीं पाया दीदी, मुझे Rajji ने बोला तुम इतने कम में मान गए, तुम इतने कम में सेटल हो गए कि तुम्हारा नाम आ जाए बस तुम उसी में खुश हो गए, तुम्हारा लक्ष्य तो मैं हुआ करता था ना, तो कृपया आप मुझे इन सबसे दूर ही रखिएगा। ऐसे भाव सुंदर साथ के हैं, आज भी हैं। तो वाई सेटल फॉर लेस, हमें कुछ नहीं चाहिए पिया जी, मुझे तू चाहिए, तेरे जब तक कोई और आसरा है यहाँ प्रतिष्ठा का, नाम का, या किसी से ईर्ष्या, जेलसी, जब तक कोई और आसरा अभी बाकी है, इसका मतलब we are settling for less. हमें नहीं चाहिए आपके बिना, अब हमें कुछ नहीं चाहिए पिया जी। सेवन है पुरुषोत्तम, पुरुषोत्तम के बिना कहीं सेटल नहीं होना सुंदर साथ जी। गोत्र चिदानंद जान, आइए इस चौपाई को हम इधर से भी पढ़ लेते हैं, बहुत सुंदर। ये है शिखा, कोई कोई एक श्लोक भी ना छूट जाए। अब तो ऐसा लगता है पता नहीं पिया श्लोकों में भी आपने मेरे लिए, मुझे चोट देने के लिए क्या क्या आपने भर दिया हुआ है। Vedo में भी जो आपने संदेश भेजे हैं हमारे लिए। शिखा, ये शिखा की बात हो रही, ज्ञानमयी यस्य उपवीतम, यज्ञोपवीत भी था, च तन्मयम ब्राह्मणम ब्राह्मण ब्राह्मण्य सकलम तस्य इति ब्रह्म विदो विदु चिदेव पंचभूतानि चिदेव भुवनत्रयम। ब्रह्मोपनिषद, जिसकी शिखा ज्ञानमयी स्वरूप वाली है तथा यज्ञोपवीत भी ज्ञानमयी स्वरूप वाला है। यज्ञोपवीत क्या था? सूत्र, सूत्र यज्ञोपवीत होता है। शिखा भी ज्ञानमयी, हमारे धनी जी उनसे अधिक ज्ञान के सागर लहराते हैं उनके हृदय में। यज्ञोपवीत अक्षर ब्रह्म भी ज्ञानमयी स्वरूप वाला है, अक्षर धाम को भी कहा गया है सुंदर साथ जी, उसे सब कुछ ब्रह्म रूप दिखाई देता है। इस प्रकार से उसे ब्रह्म ज्ञानी कहते हैं जिनकी शिखा ये और सूत्र ये होते हैं। उस ब्रह्म ज्ञानी की दृष्टि में पांचों तत्व पंचभूतानी चिदेव तीनों लोक भी चेतन की तरह प्रतीत होते हैं। बहुत सुंदर सुंदर साजी।
आनंद विज्ञान घन एवास्मि तदेव मम परम धाम, परमम धाम तदैव शिखा तदेवोपवीतम च। परमहंस उपनिषद, परमहंस उपनिषद, वाह भाई सुंदर साथ जी नाम देखा है उनका, परमहंस उपनिषद। मैं आनंदमय, आनंद विज्ञान, विज्ञानमय, विज्ञानमय क्या होता है सुंदर साथ जी? ज्ञान होता है हकीकत, विज्ञान होता है मारिफत स्वरूप। विज्ञानमय स्वरूप वाला हूं, वह ही मेरा परम धाम है। याद है घन, घन रूप, बर्फ जमी हुई होती है, उसको ही मारिफत स्वरूप बोलते हैं। कितना सुंदर Vedo में बताया गया है। कहते हैं वह ही मेरा परम धाम है, वह ही शिखा है, वह ही यज्ञोपवीत है। Rajji आप ही सब कुछ हो। ओ, सुंदर साथ जी कहते हैं जो मारिफत स्वरूप है ना, वही आनंदमयी, वही मेरा परम धाम, वही मेरी शिखा, वही मेरा यज्ञोपवीत। किसी को कुछ नहीं पता लगता, बस हर, हर एक चीज का उत्तर आप Rajji दे सकते हो। मेरा सब कुछ पिया आप ही हो। सेवन है पुरुषोत्तम गोत्र चिदानंद जान, इस पर आए हैं हम अभी। परम किशोरी इष्ट है, पुरानी चौपाई को पूरा पढ़ लेते हैं सुंदर साथ जी, लास्ट चरण उनका छूट गया था हमसे, ये देखिए जी, चेतन चिद जो अनूप छूट गया था। सतगुरु, ये याद, याद नहीं भी होता पर ये ध्यान रहना चाहिए, सतगुरु ब्रह्मानंद है। ब्रह्मानंद यानी Rajji और श्यामा जी। सूत्र है अक्षर रूप, मेनली श्यामा जी को कहते हैं निज आनंद, निजानंद, Rajji का आनंद स्वरूप। श्यामा जी को ये शोभा दी है Rajji ने, पर सतगुरु मेरे श्याम जी भी कहा गया तो धनी जी भी सतगुरु हैं और श्यामा जी भी। सूत्र है अक्षर रूप, तो अक्षर ब्रह्म सूत्र हैं। शिखा सदा इनसे परे, यानी अक्षर से भी परे हमारी शिखा है। वो कौन है? अक्षरातीत पर ब्रह्म की नख से शिख तक की शोभा हमारी शिखा है। चेतन चिद जो अनूप, यही है हमारी शिखा, चेतन चिद है जो। और अब क्या था? सेवन है पुरुषोत्तम। हमें हमेशा किसको करना है? सेवन किसका करना है? किसका, किसको मानना है आराध्य? पुरुषोत्तम, यानी हमारे पिया जी को। गोत्र चिदानंद जान, चिद आ, अरे वाह सुंदर साथ जी, बहुत सुंदर। ये कल करेंगे। गोत्र किसको कहते हैं? परम किशोरी इष्ट है, उनके बाद आएगा। कहते हैं जैसे आपसे पूछा जाए आपका गोत्र क्या है, तो आप किसी ऋषि मुनि का नाम बताएंगे। हमारा गोत्र गर्ग, गौतम, शांडिल्य, श्रृंगी, वाल्मीकि है। अर्थात आपका पूर्वज कोई ना कोई ऋषि मुनि ही होगा। इसका तात्पर्य क्या है? हम उनके वंशज हैं।
अब पद्धति में कहा गया है, कितने सुंदरता से समझाया है। पूज्य श्री राजन स्वामी जी के चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी कि गोत्र चिदानंद है। चिदघन स्वरूप कौन है? श्री Rajji. आनंद स्वरूप चिदानंद, आनंद स्वरूप श्यामा जी हैं। और हम कौन हैं? Rajji के तन हैं, श्यामा जी के अंग हैं। हम परम धाम की ब्रह्मात्माएं हैं, अर्थात हम अक्षरातीत सच्चिदानंद पर ब्रह्म युगल स्वरूप के अंग स्वरूप हैं, अंग रूप हैं, उनके तन है। हमारा गोत्र चिदानंद है। कुछ समझ में आया सुंदर साथ जी? कहते हैं यहाँ पर गोत्र पूछा जाए तो अपने पूर्वज का नाम बताया जाता है। हमारा पूर्वज कौन है, हम कहाँ से निकले हैं, जिसका तन होते हैं, हम इस खानदान में पैदा हुए हैं तो हमारा गोत्र ये होता है। हमारा खानदान कौन सा है, हमारा अलौकिक, हम किसके तन हैं, इतनी सुंदरता से यहाँ बता दिया सुंदर साथ जी। Rajji के हम अंग हैं। वाह सुंदर साथ जी, Rajji के हम तन हैं। और श्यामा जी के तन भी कहा गया एक जगह पे, हमने एक चौपाई पढ़ी थी, Rajji के हम तुम रूहो मेरे तन हो, और श्यामा जी के आनंद अंग के हम अंग हैं। तो हमारे पूर्वज कौन है? Rajji और श्यामा जी हैं हमारे। ओहो, बहुत सुंदर, अति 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 सुंदर गोत्र। मेरा अलौकिक गोत्र कौन सा है? चिद और आनंद। चिद क्यों है? क्योंकि उनके हम तन हैं। आनंद क्यों है? क्योंकि उनके हम अंग हैं। तो हमारा गोत्र क्या हुआ? चिदानंद गोत्र। गोत्र चिदानंद जान। अब कभी आगे से बोलेंगे भी ना, मुख से भी निकलेगा ना गोत्र चिदानंद, अंदर कितना प्रेम भर जाना चाहिए हमारे। ये शब्द नहीं है सुंदर साथ जी, ये चेतन है वाणी। इनको बोलते हुए भी, पद्धति बोलते हुए भी कितना प्रेम हमारे अंदर आना चाहिए कि धनी मैं तेरा तन हूँ, श्यामा जी की मैं अंग स्वरूपा हूँ, मेरा गोत्र आप हैं, और कहाँ यहाँ बना के बैठे हुए हैं हम। और स्वामी जी ने देखिए समझाया कितने प्रेम से है, वारी वारी सतगुरु आपके चरण कमल पे वारी। बहुत सुंदर, आप सबके चरणों में प्रणाम जी। चाहे एक ही चरण हो एक दिन में, पर अपनी पद्धति तो दिल में बस जानी चाहिए, धंस जानी चाहिए अंदर सुंदर साथ जी, और फिर बार बार निकलनी चाहिए सुंदर साथ के सामने। सबको बताइए सुंदर साथ जी, जो आस पास के भी हैं फोन करके बताइए, पता है हमारा गोत्र कौन सा है, क्यों चिदानंद लिखा गया है, समझाइए। सारे भेद हट जाएंगे सुंदर साथ जी, सबके दिलों से हट जाएंगे, क्योंकि अब समय हो चुका है मिलने का, सब सुंदर साथ के मिलने का। आप सब सुंदर साथ जी के चरणों में कोटान कोट प्रणाम। बहुत सारी मिस्टेक्स की पोटली हूं मैं, I am अ पोटली ऑफ गलतियां, और आप सारे सुंदर साथ पोटली हैं माफी की, हमेशा भेजते रहते और प्रेम की वो मिलता रहे हमेशा। कई बार तो इसलिए गलती करनी होती है कि आपका बड़ा सारा प्रेम मिले। आप सबके चरणों में कोटान। बोलो Shri Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ।